एक हेलो दो आप जसे हैं जैसा आप आपि मैं यूदाइश विपार्ट्मर्श कर्व होगा जाए है कि सब्सक्राइब मैं पसकर्णाइलailthe Mich culture. मुष्य जूडने के वाद रात को ऐब montrov हो भी आपको वीडियो बना के दिखा रहा हूँ तो क्योंकि मुझे morning session में आपको लाई है जो आपका online lecture उसके अंदर मुझे और वीडियो देना है कि कॉमर्स के max department के उपर किसी ने वीडियो बनाया नहीं है मुझे बहुत सारे जो सर है YouTube के उपर वो क्या कर रहें पता है जो science को जो वीडियो है वो ही commerce को भेज दे रहें पर मैं आपको guarantee दे रहा हूँ कि मैं आपको अलग से separate commerce के रिलेटेट आपको वीडियो दूँगा सबसे चले syllabus के उपर मैं बात कर रहा हूँ एक बहुत ही जो सच्चा ही है वो सच्चा ही है commerce के लिए जो syllabus बनके आया वो बहुत ही hard syllabus है hard मतलब कि जो पहले का syllabus था उसके कंबरेजन में hard कर दिया science के लिए जो syllabus है वो simple है बहुत सारे यूटूबर जो यूटूब के जो सर होंगे बोलेंगे कि simple है syllabus commerce का ऐसा कुछ नहीं है commerce के लिए जो syllabus है वो hard कर दिया है तो यह चीज़ याद रखना बर आप tension मतलो आपको मैं पढ़ाऊंगा सब चीज़ों को simple करके दूँगा अब देखो commerce के part one में इसके पहले क्या syllabus था इसके पहले आपको part one में syllabus जो था वो logic था matrices था सेद यह part 2 है logic था matrices था continuity था नहीं यह part 1 नहीं है logic था तो यहां पर आप 5 लेसं अच्छे से कर लेते थे तो आपको 70 मांस तक 80 आउट आ सकता था पार वन के साथ अगर आप करते तो यहां पर आप लास्ट का इंटीरेशन भी अगर अच्छे से नहीं करते थे तो आउट आप 70 स्कोर कर सकते थे बट अभी देखो आपका नया सण हैं और यहां पर आपको आप्तिव आपकी सिलावस में अया saudara मेकलने हर किक्तां थे तक यहां पर आप यहीं आया हुआ इंपलेशन अब से आपको टेंसन लीने की जरवत नंहीं है और एकर आप देफिनेंट इंटीशन इंड см पुराने syllabus में था वो उसी के अंदर include था बस उसको अभी अलग कर दिया बट आपको एक नया part आया है differential equation ये थोड़ा सा difficult part है science का part है वो आपको नया chapter आ चुक है तो part 1 में आपको एक नया part क्या आ चुक है differential equation ये चीज़ याद रखना जो उसके उपर है application of definite integration है वो पहले से merge था उसको बस अलग किया है पर नया बाद आपको differential equation आया है डरो मत मैं आपको सब कराऊंगा बट सिलाबस याद रखना को तैयारी strong करोगे तो ही जीतोगे नहीं तो हार जाओगे आप मेरे साब जुड़े रहो सब कुछ करा के लोगा अब part 2 के उपर हम आते हैं थोड़ा सा time लगेगा पर हर एक चीज़ के बारे में आपको बता रहो part 2 के उपर part 2 में बहुत सारे changes हुए part 2 में देखो जो हमारा पुराना जो सिलाबस्ता उसके अंदर ratio, proportion, partnership, first lesson, second lesson, commission, brokerage, discount, third lesson, insurance and entity, बाद में 4, demography, 5, wire variant, frequency, distribution, 6, regression, analysis, 7, random variable, 8, linear in equation, बाद में linear in equation and LPP, मतलब linear programming, और 9, assignment है, अभी देखो नया सिलाबस्त में, जो commission है, second lesson, first lesson, जो है, यहां से गायब हो चुका है, second lesson रखा है, उन लोगने commission और brokerage, और discount, मतलब second lesson रखा है, first lesson cancel कर दिया है, third lesson उन लोगने रखा है, insurance and entity, बाद में यहां पे, lesson number, fourth, demography, एक दिन पहले मैंने बात किया था, demography के उपर, कि मैं पहला पढ़ाओंगा, पर easy lesson आचुके, time series जो हाँ पर आया हुआ है, linear regression, जो हमारा regression analysis से उसकी तरह equation है, उसी की तरह lesson है, तो यहां पर time series आचुका, index number, यह पहले 11th वालों को रहता था, syllabus में, तो index number एक अच्छा सा lesson है, यह बहुत easy lesson है, अच्छा lesson आया हुआ है, बाद में linear programming जो आपको lesson था, और assignment problem, और probability distribution, तो overall conclusion क्या है, part 2 जो है, sorry, part 1 जो है, उसके अंदर एक differential equation करके एक नया lesson आया, वही आपको नेहनत करना है, और जो आपका part 2 है, mostly easy है, उसको बाकी का सब मैं आपको करा के दूँगा, ठीक है, तो यह बस आपका syllabus analysis था, बाकी का मैं next lecture आपका कल से start करूँगा, thank you, thank you so much जया सबस्टाएं करूँगा, जया सोब सबस्क्राइब रादाएं कर दोदोदाएं कर रादाएं कर दोदी।